नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर एक नए वीडियो के साथ मैं हूं जी जायसवाल, आप देख रहे हैं टारगेट is possible. जी हां दोस्तों, आप लोगों ने थंबनेल देखकर समझ लिया होगा कि मैं आज इस वीडियो में क्या बताने वाला हूं। जितने भी CSC VLE जिन्होंने कॉमन सर्विस सेंटर के माध्यम से आधार UCL का रजिस्ट्रेशन किया था, उन लोगों से मैं यहाँ पे एक सवाल पूछने वाला हूँ कि क्या आपका आधार सेवा केंद्र शुरू हो गया या नहीं हुआ। हो गया तो कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइए, नहीं हुआ तो भी आप लोग बताइएगा। यहाँ पे दोस्तों मैं आप लोगों को बहुत ही अच्छी जानकारी देने वाला हूँ आज के इस वीडियो के माध्यम से। यहाँ पे देखेंगे कि ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया गया है कि CSC आधार सेवा केंद्र गिरिडीह में शुरू किया गया है। यहाँ पे देखेंगे ये सेंटर का बाहर का इंटरफेस है। अगर आपका भी आधार UCL चालू हो जाएगा तो आप लोगों को ऐसे बोर्ड लगाने की आवश्यकता होगी और नीचे CSC का भी बोर्ड आप लोगों को लगाना होगा, जहाँ पे आप लोगों को आधार का लोगो और आधार सेवा केंद्र लिखना होगा। यहाँ पे देखेंगे अंदर का इंटरफेस ऐसे आप लोगों को रखना होगा और जहाँ पे आप लोगों को एक फ्लैश बोर्ड भी लगाना पड़ेगा, क्या क्या सर्विस आप लोग दे रहे हैं आधार UCL के अंतर्गत या फिर आधार सेवा केंद्र के अंतर्गत। इसके अलावा आप लोगों को एक छोटा सा बैनर और भी लगाना होगा, जहां पे आप लोगों को आधार अपडेट में कुल कितने चार्ज लग रहे हैं इसके भी संबंधित आपको डिटेल देनी होगी। दोस्तों अगर आप लोग भी CSC से आवेदन किए होंगे तो आप लोगों को इसके बारे में पूरी जानकारी पहले से पता होगी, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे कुछ डिटेल आप लोगों को बता दे रहा हूँ। सबसे पहले आप लोग gadgets update Hindi dot com की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाइए। जैसे ही आप लोग इस वेबसाइट पे आएंगे आप लोगों को यहाँ पे सर्च कर देना है आधार। जैसे ही आप लोग यहाँ पे आधार सर्च करेंगे CSC लिखकर तो CSC के संबंधित जो UCL शुरू किया गया है, कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, क्या-क्या रिक्वायरमेंट है, ये पूरी जानकारी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। वहीं दोस्तों यहाँ पे एक और नई सर्विस मैंने ऐड किया है इस वेबसाइट पे, जो कि आप लोगों के लिए डायरेक्टली बेनिफिट वाली सर्विस है। जैसे ही आप लोग इस वेबसाइट को ओपन करेंगे तो यहाँ पे ऑलरेडी आपको मर्फो setup, Mantra setup, P M J Y setup और प्रधानमंत्री संबंधित जो भी योजनाएं हैं उसकी लिस्ट आपको डायरेक्टली यहाँ से मिल जाएगी। और आई आई बी एफ का एग्ज़ाम अगर आप लोगों ने नहीं दिया है, अब चाहते हैं कि एक ही बार में पास हो जाएं, तो यहाँ पे 100 क्वेश्चन आंसर आपको शुद्ध हिंदी में मिल जाएगी। वहीं अगर आप लोग किसी तरह का फॉर्म भर रहे हैं और आप एज कैलकुलेटर की आवश्यकता है तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी एज कैलकुलेटर भी उपलब्ध करा दिया है, जहाँ पे डायरेक्टली आप लोगों को date of birth type date of birth type कर देना है। जैसे ही आप लोग डेट ऑफ बर्थ टाइप करेंगे और यहाँ पे गेट your as पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। तो ये बहुत ही नई सर्विस है, आप लोग इसका इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा। अब बात करेंगे दोस्तों कि कैसे आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करना है। आप लोगों को टाइप कर देना है ई सेवा आधार UCL. जैसे ही आप लोग ई सेवा आधार UCL टाइप करेंगे, यहाँ पे आप लोगों को क्लिक कर लेना होगा। जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे, आधार UCL की रजिस्ट्रेशन वाली पेज खुल के आपके सामने आ जाएगी। यहाँ पे केवल आप लोग डेमोग्राफी संबंधित काम कर पाएंगे अपने सेंटर के माध्यम से। मैं आप लोगों से करूंगा गुजारिश कि अगर आपने यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप लोग तत्काल प्रभाव से रजिस्ट्रेशन कर दें। अगर आपके पास बीसी नहीं है तो चिंता मत कीजिए, अगर आपने पहले से आधार में काम किया है, आपके पास बायोमेट्रिक डिवाइस है मर्फो की या फिर मंत्रा की, और आपके पास आधार सुपरवाइज़र या फिर ऑपरेटर की का सर्टिफिकेट हो, तो भी आप लोग इसमें आवेदन करें। और कुछ रिक्वायरमेंट पूरा नहीं कर पाते हैं फिर भी आप लोग आवेदन करें। मान लीजिए फ्यूचर में आपके एरिया में आवश्यकता होगी तो आपसे संपर्क किया जाएगा। तो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे क्लिक कर लेना है और डिजिटल सेवा कनेक्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे, आप अपने डिजिटल सेवा पोर्टल से इसे कनेक्ट कर लीजिए। जैसे ही कनेक्ट करेंगे और साइनिंग बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को यस वाले बटन को प्रेस कर देना है। आपके पास जितने भी आईडी हो उस सभी आईडी से आप लोग इसे लॉगिन जरूर कर लें। प्रोसेस करने के बाद यहाँ पे वीएलई का नाम भर देना है, CSC आईडी ऑटोमेटिक आ जाएगी। वीएलई बैंक बीसी कोड, आप लोगों को नहीं पता होगा कि जितने भी H H D F C bank का CSP लेके चला रहे हैं उनको कोई अलग से बीसी कोड नहीं मिला है, वे लोग यहाँ पे CSC आईडी का ही प्रयोग कर रहे हैं। अगर मान लीजिए आपने प्रोसेस में डाल दिया है, चाहे H D F C bank C S P के लिए या फिर I C I C I bank C S P के लिए, तो आप लोग यहाँ पे CSC आईडी ही डाल के आगे बढ़ जाइए। और यहाँ पे name of bank issue V L E B C code type कर देंगे, स्टेट भर देंगे। यहाँ पे ये डॉक्यूमेंट्स नेसेसरी है, आप लोगों को इस डॉक्यूमेंट्स को देना ही पड़ेगा। जैसे कि Aadhaar N S E I T का ऑपरेटर सर्टिफिकेट या फिर सुपरवाइजर सर्टिफिकेट आप लोगों को देना बहुत ही ज़रूरी है। तो आप लोगों को यहाँ पे यस क्लिक, यस पे क्लिक करके अपलोड कर देना है। इसके अलावा पुलिस वेरिफिकेशन भी आप लोगों को देना ज़रूरी है। तो दोस्तों पुलिस वेरिफिकेशन जो है वे तीन महीने पुराना होना चाहिए। तो अगर आप लोगों ने पुलिस वेरिफिकेशन के लिए आवेदन नहीं किया है तो उसके संबंधित मैंने इस वेबसाइट पे पोस्ट भी लिख दिया है और वीडियो भी आप लोगों को उपलब्ध करा दिया है। साथ ही साथ एन ई एस आई टी का एग्ज़ाम कैसे देंगे उसके भी संबंधित मैंने ऑलरेडी इस वेबसाइट पे पोस्ट और वीडियो दोनों उपलब्ध करा दिए हैं। फिर नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे पूछा जा रहा है ऑपरेटर सुपरवाइजर ई आधार, आपको करंट डेट जब आप इसमें रजिस्ट्रेशन करने जा रहे हैं उसी दिन का आप लोग एक आधार कार्ड डाउनलोड कर लीजिए नेट से, उसी पीडीएफ को यहाँ पे अटैच कर दीजिए। वहीं नीचे पूछ रहा है कि operator supervisor mobile number linked with Aadhaar, जो आधार कार्ड में आपके मोबाइल नंबर रजिस्टर हो वही मोबाइल नंबर आप लोगों को यहाँ पे टाइप कर देना है। अगर आपके आप लेकिन अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर गलत है या फिर मोबाइल नंबर खो गया है तो तत्काल प्रभाव से किसी भी आधार सेवा केंद्र पर जाके अपने मोबाइल नंबर को तुरंत अपडेट करा लें। इसके अलावा एक और नंबर आप लोगों को यहाँ पे देना है कांटेक्ट करने के लिए। यहाँ पे ईमेल आईडी आप लोगों को देना है। यहाँ पे लैपटॉप देना है। अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो कौन सा लैपटॉप आधार यूसीएल में लगेगा, उसमें क्या-क्या स्पेसिफिकेशन you आई यहाँ पे बताया गया है। UIDAI laptop specification click here आप लोगों को यहाँ पे क्लिक कर लेना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो जो भी रिक्वायर होंगे लैपटॉप, क्या-क्या उसमें आधार यूसीएल चलाने के लिए कौन सा लैपटॉप रिक्वायर होगा, उसमें क्या-क्या प्रोसेसर और क्या-क्या सीपीयू, क्या-क्या मेमोरी होनी चाहिए, वे पूरी जानकारी यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगी। इस तरह के लैपटॉप आप लोगों को रख लेना है। अगर आपके पास पहले से ही लैपटॉप है जिसमें आपने आधार यूसीएल या फिर आधार ई चलाया है तो वो भी आधार वे भी इसमें आप लोग उपयोग कर सकते हैं। तो आप लोगों को यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। तो ये जो बाकी डिटेल है अगर आपके पास नहीं है फिर भी आप लोग चला सकते हैं। अगर आपके पास सीसीटीवी कैमरा नहीं लगा है तो एक छोटा सा सीसीटीवी कैमरा भी लगा सकते हैं, वो भी ज़्यादा महंगा नहीं पड़ेगा, एक हज़ार रुपये में आपका लग जाएगा। इंटरनेट कनेक्टिविटी सभी के पास होगी। इसके अलावा दिव्यांग फ्रेंडली सेंटर, तो उसके लिए भी आप लोगों को एक व्हील चेयर ले लेना होगा। अगर व्हील चेयर नहीं है तो आप लोग डायरेक्टली यहाँ पे नो पे क्लिक कर सकते हैं। टोकन सिस्टम या फिर मशीन अवेलेबल है तो यस कीजिएगा, नहीं है तो कोई इसमें तो ऐसा नहीं है कि आप रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाएंगे, आप लोग नो पे ही क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। उसके अलावा टॉयलेट की फैसिलिटी आप लोगों को देनी पड़ेगी, नहीं है तो भी आप लोग नो पे क्लिक करके इस फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। तो दोस्तों आप लोग जल्द से जल्द इस फॉर्म को सबमिट कीजिए ताकि आप लोग भी आधार यूसीएल अपने सेंटर पे रन कर सकें। इसके अलावा दोस्तों आपके मन में कोई भी सवाल या फिर सुझाव हो तो भी आप लोग कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। अंत में मैं आप लोगों से एक बार और कहूँगा कि अगर आपका आधार यूसीएल चालू हो गया है तो आप लोग कमेंट के माध्यम से बता दीजिए, ताकि जो नए वीएलई हैं उनको भरोसा हो जाए, वे तत्काल प्रभाव से अपना रजिस्ट्रेशन करना सुनिश्चित कर लें, ताकि वे भी फ्यूचर में आधार यूसीएल पे काम कर सकें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। सो thanks, जय हिंद, वंदे मातरम।